हेलो बच्चों, इस वीडियो में मैं आप लोग को पढ़ाने वाला हूं class 10th math chapter आप लोग का वन है वास्तविक संख्या, इसका प्रश्नावली 1.2। इस वीडियो में हम लोग इस चैप्टर के सभी प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, ठीक है। वन शॉट वीडियो ये आप लोग का है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यदि आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। आप लोग को इस चैनल के माध्यम से class 10th का ऑल सब्जेक्ट पूरा पढ़ाया जाएगा, ठीक है। यदि आप लोग बोर्ड एग्जाम में अच्छे नंबर लाना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, ठीक है। चलिए, आप लोग का यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए, ठीक है। यहाँ पर जो आप लोग का जो संख्या दिया गया है इसको आप लोग को अभाज्य गुणनखंड के गुणनफल के रूप में व्यक्त करना है। तो चलिए बच्चों, मैं आप लोग को सॉल्व करके सिखाता हूँ एक एक प्रश्न को। आप लोग भी इस तरह कॉपी पर क्वेश्चन को नोट कर लेंगे। उसके बाद देखिए, चलिए हम लोग इसको क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। तो देखिए 140 का पहले हम लोग अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे। तो अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं हम लोग दो से लगाएंगे तो 70 बार में लगेगा, फिर दो से लगाएंगे 35 आएगा, फिर अब नहीं लगेगा 5 से लगाएंगे 7 आएगा। आएगा कि नहीं? बिल्कुल आएगा सर। अब हम लोग लिखेंगे 140 इक्वल टू दो गुना दो गुना पाँच गुना सात। इसको अब हम लोग अभाज्य गुणनखंड के गुणनफल के रूप में व्यक्त करते हैं। तो हम लोग कर, कर दिए यहाँ पर दो का दो, दो बार है तो दो का पावर दो लिख सकते हैं हम लोग, ठीक है। उसके बाद दो गुना पाँच गुना में सेवन, ये आप लोग यही आप लोग का क्या हुआ, उत्तर हो गया, ठीक है। इस प्रकार आप लोग इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर लिए हैं। अब आप लोग क्वेश्चन नंबर दो को देखिए। क्वेश्चन नंबर दो आप लोग का क्या कहता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो आप लोग का एक सौ छप्पन है। क्या है प्यारे बच्चों, एक सौ छप्पन है। इसको भी हम लोग सॉल्व करते हैं। तो दो से लगाएंगे सात बार में, दो सत्ते चौदह, एक छः यानी कि दो आठ सोलह होगा। फिर दो से लगाइए दो तिया छः, एक आठ, दो नमा अठारह लगेगा ना। फिर अब आप लोग तीन से लगाएंगे तो तेरह बार में लग जाएगा, ठीक है। अब फिर आप लोग लिखेंगे एक सौ छप्पन बराबर में दो गुना दो गुना तीन गुना में तेरह, ये हुआ अभाज्य गुणनखंड, ठीक है। और इसको हम लोग गुणनफल के रूप में व्यक्त कर देते हैं, यानी कि दो का पावर दो गुना में तीन गुना में तेरह, ठीक है। इस प्रकार आप लोग दो क्वेश्चन को समझ गए होंगे। अब हम लोग तीसरा क्वेश्चन को भी यहीं पर सॉल्व करते हैं। आप लोग सिर्फ वीडियो को पूरा देखिएगा, ठीक है। चलिए एक और हम आप लोग को सॉल्व करके बताते हैं। अड़तीस सौ पच्चीस है यहाँ पर, ठीक है। तो अड़तीस सौ पच्चीस का अब हम लोग निकालते हैं। तो देखिए इसमें आप लोग सबसे पहले जो निकालेंगे तीन से लगाएंगे, ठीक है। सबसे पहले किससे लगाएंगे बाबू, तीन से लगाएंगे। तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, दो दो बाईस, तीन सत्ते इक्कीस, एक पाँच, यानी कि तीन पच्चीस पंद्रह लगेगा ना। अब देखिए फिर तीन से लगाइए, तीन चौका बारह, तीन दूनी छः, एक पाँच, यानी कि तीन पच्चीस पंद्रह हुआ ना। अब आप लोग इसमें पाँच से लगाइएगा, ठीक है। पाँच से लगेगा तो पाँच से लगाइए, पाँच आठ चालीस, दो पाँच यानी कि पच्चीस पच्चीस, फिर पाँच से लग जाएगा सत्रह पच्चीस पचासी लग गया। अब देखिए अब आप लोग लिखेंगे अड़तीस सौ पच्चीस इक्वल टू तीन गुना तीन गुना में पाँच, फिर गुना में पाँच गुना में सत्रह, ये अभाज्य गुणनखंड आ गया। अब इसको आप लोग गुणनफल के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। तीन का पावर तीन क्या बार, दो बार, तो तीन का पावर दो गुना, फिर पाँच, पाँच कितना बार, दो बार, तो पाँच का पावर दो गुना सत्रह, ठीक है। इस प्रकार आप लोग व्यक्त कर देंगे, यही आप लोग का क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। इसी प्रकार हम लोग चौथे क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। चौथा में आप लोग का कितना है जी, पाँच हजार पाँच, कितना है, पाँच हजार पाँच, ठीक है। तो पाँच हजार पाँच देखिए आप लोग इसको भी सॉल्व कीजिए। तो सबसे पहले इसमें आप लोग पाँच से लगाएंगे, कितना से, पाँच से, पाँच एकम पाँच, फिर जीरो जीरो एक, इतना आएगा ना। फिर अब आप लोग इसमें क्या एक एक दो, यानी कि सात से लग सकता है ना, सात से लगेगा, लग जाएगा सर। सात एकम सात, तीन जीरो, सात चौका अट्ठाईस, दो एक, सात तिया इक्कीस हुआ ना। अब देखिए अब कितना से लगेगा सर, ग्यारह से लगेगा, लगाइए ग्यारह से, ग्यारह गुना तेरह। चलिए यहाँ तक क्लियर। अब इसका निकल चुका है। अब आप लोग लिखेंगे पाँच हजार पाँच बराबर में पाँच गुना सात गुना ग्यारह गुना तेरह, इसमें कोई दो बार नहीं है, तो यही आप लोग का क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। मैं आशा करता हूँ कि आप लोग जो है प्रश्नावली 1.2 के प्रश्न 1 को अच्छे तरीका से समझ गए होंगे। इसी प्रकार आपको 5 नंबर सॉल्व करके हमें नीचे में कमेंट करके बताना है। ओके बच्चे, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 2 कहता है पूर्णांकों के निम्नलिखित युग्मों के एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात कीजिए, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, आगे कहता है तथा इसकी जांच कीजिए कि दो संख्याओं का गुणनफल इक्वल टू एचसीएफ गुना एलसीएम है या नहीं, ठीक है। तो चलिए इस प्रश्न को हम लोग सॉल्व करते हैं, 26 और 91 है ना, इसको हम लोग नोट करते हैं, ठीक है। चलिए बाबू यहाँ पर हम लोग पहले नोट कर लेंगे क्वेश्चन को। चलिए क्वेश्चन आप लोग का कितना था, 26 और कितना था, 91। चलिए 91, इसको हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। पहले हम लोग इसका एचसीएफ ज्ञात करेंगे, ठीक है। एचसीएफ एलसीएम हम लोग सिंपल सा दोनों का पहले अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं, ठीक है। 26 का और 91 का दोनों का निकालिए, ठीक है। चलिए इसमें 2 से लगाएंगे 13 बार में लग गया, फिर 13 से लगाएंगे तो 1 आएगा। इसमें आप कितना से लगेगा बाबू, 7 से लगेगा, 7 से लगाएंगे 13 आएगा, फिर 13 से लगाएंगे 1 आएगा, यानी कि 26 का अभाज्य गुणनखंड कितना आया, 2 गुना में 13 गुना में 1। फिर 91 का कितना आया, 7 गुना में 13 गुना में 1, यही ना आया अभाज्य गुणनखंड। अब देखिए अब H C F equal to लिखेंगे आप लोग। देखिए जो दोनों में गुणनखंड है वैसी संख्या देखना है जो छ-, 26 के अभाज्य गुणनखंड में भी हो और 91 के अभाज्य गुणनखंड में भी हो, तो वैसी संख्या 13 आता है सर, तो 13 इसका क्या हो जाएगा, एच सी एफ हो जाएगा, यानी कि 13 जो है ये एच सी एफ हो जाएगा किसका, 26 और 91 का एच सी एफ कितना, 13 होगा। एल सी एम कैसे निकालेंगे सर, एल सी एम भी हम लोग निकाल सकते हैं। जो पहले इसमें देखिए इसमें कॉमन कौन सा है, 13 दोनों में है, तो 13 को पहले लिख देंगे, उसके बाद जितना बच गया ना जो सबको लिख दीजिए। 2 है, 2 बचा 2 को लिखिए, 7 बचा 7 को लिखिए। अब सबको क्या कीजिए, एक बचा एक, एक हम लिखना और नहीं लिखना बात बराबर होता है, लिख दीजिए, ठीक है।
देखिए तेरह दूनी छब्बीस सत्य कितना होता है, छब्बीस सत्य, छब्बीस सत्य, देखिए चौदह सत्ते बयालीस का दो बाकी चार सात दूनी चौदह चार अठारह, एक सौ बेरासी होता है ना। तो हम लोग यहाँ पर एक सौ बेरासी लिखेंगे। एक सौ बेरासी इसका क्या हुआ, एलसीएम हो गया, एलसीएम हो गया और एचसीएफ दोनों हम लोग ज्ञात कर लिए। अच्छा अब इसकी कहते थी जांच करने के लिए, अब इसका क्या कहता था, जांच, है ना। अब हम लोग जांच करेंगे इसका कि भाई जो दो संख्या का जो गुणनफल है, तो हमने यहाँ पर लिख दिया, कहता था संख्याओं का गुणनफल जो है ये एलसीएम गुना एचसीएफ के बराबर है या नहीं, यही ना जांच करना था। तो चलिए संख्याओं का गुणनफल हम लोग लेते हैं। संख्या था छब्बीस और इक्यानवे, छब्बीस गुना में कितना इक्यानवे इक्वल टू इधर एलसीएम गुना एचसीएफ करना है। एलसीएम कितना निकला बाबू, एलसीएम निकला एक सौ बिरासी सर, और एचसीएफ कितना निकला, एचसीएफ निकला सर आपका तेरह निकला ना। अब आप लोग इसका गुना कीजिएगा और इस दोनों को गुना कीजिएगा, देखिएगा इक्वल आएगा, कितना आएगा तेईस सौ छियासठ है ना, तेईस सौ छियासठ, और ये भी कितना आएगा तेईस सौ छियासठ। तो अब आप लोग को यहाँ पर लिख देना है हाँ, क्या लिख देना है हाँ, बस यही आप लोग का क्या हो गया आंसर हो गया। मैं आशा करूंगा कि आप लोग क्वेश्चन नंबर एक को बढ़िया तरीका से समझ गए होंगे। इसी प्रकार क्वेश्चन नंबर दो को भी हम लोग सॉल्व करते हैं। आइए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर दो को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर दो को भी हम लोग उसी प्रकार से सॉल्व करेंगे। पहले हम लोग 510 का अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे। अभाज्य गुणनखंड निकालिए, दो से लगाइएगा, दो दूनी चार, एक एक, दो पचे दस, फिर एक जीरो, तो दो पचे दस, दो सौ पचपन बार में कटेगा। फिर अब आप लोग कितना तीन से लगाएंगे, तीन से पाँच दो सात पाँच बारह लग जाएगा तीन से। अगर संख्याओं का योग तीन से विभाजित होता है तो वह संख्या तीन से विभाजित हो जाती है, तीन से लगेगा तो देखिए तीन आठ चौबीस, तीन आठ चौबीस, एक और पाँच, तीन पच्चे पंद्रह, हुआ कि नहीं, बिल्कुल हुआ मेरे भाई। अब देखो पाँच से लगाएंगे तो पाँच से सत्रह बार में कट जाएगा पूरा, सत्रह से लगाएंगे तो एक बार में। अच्छा बिरानवे का हम लोग अभाज्य गुणनखंड अब करते हैं, तो बिरानवे में दो से लगाएंगे, दो चौका आठ, एक दो, दो छक्का बारह, फिर दो से लगाएंगे, दो दूनी चार, दो तिया, यानी कि तेईस आया। अच्छा अब लगेगा नहीं लगेगा, तेईस से ही लगेगा तो एक बार में आ जाएगा। अब हम लोग दोनों का अभाज्य गुणनखंड लिखते हैं, लिखेंगे पाँच सौ दस बराबर में, उसके बाद बिरानवे बराबर। अच्छा कीजिए दो गुना का तीन गुना का पाँच गुना फिर सत्रह फिर गुना एक, इसमें दो गुना में दो गुना में तेईस। अब देखिए दोनों में कॉमन क्या आ रहा है बाबू, दोनों में कॉमन सर एक ही दो आ रहा है, उसके बाद कोई कॉमन आ रहा है नहीं आ रहा है, तो इसका एच सी एफ कितना होगा बाबू, दो होगा। अच्छा एल सी एम सर क्या होगा, एल सी एम हम लोग क्या कैसे लिखेंगे, एल सी एम देखिए दो कॉमन आ रहा है, दो को लिखिए, उसके बाद तीन बचा तीन को लिखिए, पाँच बचा पाँच को लिखिए, सत्रह बचा सत्रह को लिखिए, फिर क्या दो बचा दो को लिखिए, फिर तेईस बचा तेईस को लिखिए, ठीक है। अब इस सब को गुना कर दीजिए, गुना करने पर कितना आएगा, दो तिया छः पच्चीस तीस, है ना, तीस दूनी साठ, साठ और गुना में कितना सत्रह गुना में तेईस, इसको आप लोग गुना कीजिएगा तो कितना आएगा बाबू, गुना करने पर ये कितना आएगा जी, तो ये आएगा आप लोग का तेईस हजार चार सौ साठ, है ना।
तो इतना आप लोग को आ गया। अब अच्छा आप लोग का एलसीएफ दो निकला और एलसीएफ कितना निकला, इतना निकला, ठीक है। तो अब हम लोग जांच करेंगे बाबू, क्या करेंगे, जांच करेंगे। जांच करना है हम लोग को कि संख्याओं का जो गुणनफल है यानी कि पाँच सौ दस गुना बिरानवे जो है ये एचसीएफ और एलसीएम के बराबर है या नहीं, यानी कि दो गुना में तेईस हजार चार सौ साठ है या नहीं, दोनों बराबर है या नहीं, यही ना जांच करना है। तो इसको हम लोग गुना कर देते हैं, कितना आएगा जी, छियालीस हजार नौ सौ बीस, इसमें कितना आएगा, छियालीस हजार नौ सौ बीस आएगा ना। तो दोनों बराबर है तो यहाँ पर हाँ लिख देंगे, ठीक है। आप लोग सॉल्व करेंगे तो हमेशा बराबर ही आता है, क्योंकि दो संख्या का गुणनफल ही होता है एलसीएम गुना एचसीएफ। और ये जो आपके बोर्ड एग्जाम में ऑब्जेक्टिव में भी बहुत बार पूछा था और बच्चे अक्सर परेशान हो जाते हैं, सर ये क्या क्वेश्चन था, हमसे बना ही नहीं, ठीक है। बहुत आसान क्वेश्चन है, सीख कर जाइए आप लोग, है ना। बोर्ड एग्जाम में फोड़ दीजिएगा। देखिए तीन सौ छत्तीस है तो तीन सौ छत्तीस का अभाज्य गुणनखंड कीजिए पहले, उसके बाद चौवन का अभाज्य गुणनखंड कीजिए तीन सौ छत्तीस का। देखिए दो से लगाएंगे दो एकम दो, दो छः का बारह, दो आठ सोलह, दो से लगाएंगे दो आठ सोलह, दो चौका आठ, है ना जी, ऐसी है ना होगा जी। देखिए फिर दो से लगाएंगे दो चौका आठ, दो दूनी चार, है ना। फिर दो से लगाएंगे इक्कीस दूना बयालीस। अब देखिए तीन से लगेगा तीन सत्ते इक्कीस, फिर सात से लगाएंगे एक बार में, है ना, कट गया। अब इसमें लगाइए दो से, कितना लगेगा, दो दूनी चार, एक चार, दो सत्ते चौदह, फिर तीन से लगाइए तीन नवा सत्ताईस, फिर तीन से लगाएंगे तीन आएगा। चलिए अब नहीं लगेगा। अब हम लोग दोनों का क्या लिखेंगे, एलसीएम और एचसीएफ ज्ञात करेंगे, एलसीएम और एचसीएफ ज्ञात करेंगे, ठीक है। चलिए उससे पहले हम लोग क्या करते हैं, दोनों का अभाज्य गुणनखंड लिखेंगे तभी तो ज्ञात होगा ना। तो हम लोग दोनों का पहले अभाज्य गुणनखंड लिखते हैं, तीन सौ छत्तीस बराबर में फिर चौवन बराबर दीजिए। देखिए दो गुना में दो, फिर गुना में दो, फिर गुना में दो, फिर तीन है, फिर सात है। अब इसमें देखिए दो, फिर तीन, फिर तीन, फिर कितना जी, तीन है ना। अच्छा अब देखिए कॉमन आ रहा है दो, फिर कॉमन क्या आ रहा है जी, कॉमन क्या आ रहा है बाबू, तो कहेंगे सर तीन एक आ रहा है। चलिए तीन आ गया। अच्छा अब कोई कॉमन आ रहा है नहीं ना। अच्छा आप देखिए दो गुना का तीन इक्वल टू छः, यानी कि इसका एचसीएफ कितना होगा जी, छः होगा। एलसीएम सर ज्ञात कीजिए, तो एलसीएम ज्ञात करेंगे दो गुना में तीन, जो पहले दोनों में जोड़ा है उसको लिख लीजिए, उसके बाद जो बचा दो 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 गुना सेवन गुना में तीन तीन नौ डायरेक्ट लिख देते हैं। अब आप लोग इसको गुना कीजिए सारा को, जल्दी से जल्दी से आप लोग क्या कीजिए, गुना कीजिए। तो गुना करने पर आप लोग को कितना आएगा जी, दो तिया छः दूनी बारह दूनी बारह दूनी चौबीस दूनी अड़तालीस, है ना जी, अड़तालीस और नौ सत्ते तिरसठ, यानी कि अड़तालीस और गुना में कितना, नौ सत्ते तिरसठ। इसको आप लोग कर लीजिएगा तो आप लोग का आएगा तीस, तीन हजार चौबीस, तीन हजार चौबीस आएगा, यानी कि तीस चौबीस, ठीक है। एलसीएम कितना आया, तीस चौबीस। अब हम लोग क्या करेंगे, जांच करेंगे। क्या करेंगे जी, जांच करेंगे। जांच लिख देंगे यहाँ पर एलसीएम गुना एचसीएफ इक्वल टू दो संख्या का गुणनफल है ना, तीन सौ छत्तीस गुना में चौवन इक्वल टू कितना, तीस सौ चौबीस गुना में छः। इसको आप लोग कीजिएगा तो ये कितना आएगा, गुणनफल कीजिए तो अट्ठारह हजार एक सौ चौवालीस आएगा, ठीक है ना। ये भी वही उतना ही आएगा। आप लोग करके यहाँ पर आंसर यहाँ पर ऐसे लिख दीजिएगा, ठीक है। चलिए, तो मैं आशा करूंगा कि आप लोग यहाँ तक जो है अच्छे तरीका से समझ गए होंगे। मैंने आप लोग को क्वेश्चन नंबर वन और दो को बढ़िया तरीका से समझा दिया इस वीडियो में। अब हम आप लोग को आगे क्वेश्चन नंबर थ्री को भी समझाते हैं, क्योंकि वन शॉट वीडियो है, एक ही वीडियो में पूरा चैप्टर को समाप्त करेंगे बाबू, ठीक है। चलिए, कहता है अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा निम्नलिखित पूर्णांकों के एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात कीजिए। वही जैसे हम लोग ज्ञात किए वैसे ही करना है। तो चलिए हम लोग ज्ञात कर लेते हैं, दो क्वेश्चन का करेंगे, उसके बाद आपको करने के लिए दे देंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो चलिए बाबू, यही आप लोग का तीनों संख्या था, इसका बोल रहा था अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात करने के लिए। चलिए करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए इसमें देखिए दो से लगाएंगे छः आएगा, फिर दो से लगाएंगे तीन आएगा, है ना। फिर पंद्रह का कीजिए तो तीन से लगाएंगे पाँच आएगा, फिर इक्कीस का कीजिए तो तीन से लगाएंगे सात आएगा, तीन सत्ते, है ना। अच्छा आप सबका लिखिए बारह पंद्रह इक्कीस, इस सब का अभाज्य गुणनखंड लिखिए तो दो दूनी चार तिया बारह, फिर इसका तीन गुना में पाँच, फिर इसका तीन गुने में सात, है ना। अच्छा इसमें कॉमन तीनों में क्या आ रहा है, तो सर तीन सभी में है, तीन क्या है सर, सब में है, है ना। तो तीन सब में है तो आप लोग का एचसीएफ जो होगा वो तीन होगा। एलसीएम सर क्या होगा, तो तीन कॉमन है तो तीन को पहले लिखिए, उसके बाद जो बच गया उसको लिख दीजिए यहाँ पर। अब सर सबको गुना कर दीजिए, तीन दूनी छः दूनी बारह पच्चीस साठ सत्ते छः सत्ते बयालीस, यानी कि चार सौ बीस, है ना, चार सौ बीस आ जाएगा। यही आप लोग का क्या हुआ, एलसीएम हुआ। तो इस विधि से आप लोग सारा का नहीं ज्ञात कर लेंगे। इस प्रकार पहले सभी संख्या का अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे, फिर जोड़ा लगाकर एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात करेंगे। तो आप लोग के लिए ये होमवर्क है कि ये दोनों को आप लोग को बनाकर हमें कमेंट करके बताना है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर चार को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर चार कहता है एचसीएफ तीन सौ छः और छः सौ संतानवे संतावन, ये दोनों संख्या है और इसका एचसीएफ नौ दिया है और एलसीएम आप लोगों को ज्ञात करना है, ठीक है। चलिए हम लोग सॉल्व करते हैं, बड़ा आसान क्वेश्चन है। चलिए बाबू, हमने यहाँ पर नोट कर दिया क्वेश्चन को और फॉर्मूला को, ठीक है। कहता है दो संख्याओं का गुणनफल जो होगा वो एलसीएम गुना एचसीएफ के बराबर होगा। संख्या हम लोग का दिया है तीन सौ छः और दिया क्या है छह सौ संतावन, यही ना संख्या है बाबू, यही संख्या है। और इसका आप लोग को एलसीएम ज्ञात करना है, ठीक है। यहाँ सीएफ हम लोग को नौ दिया है, ठीक है। तो एलसीएम बराबर ये क्या हो जाएगा, इधर ये गुना में इधर आकर क्या हो जाएगा, भाग में होगा, होगा कि नहीं बाबू, होगा बिल्कुल सर। तो अब देखिए यहाँ पर बटे में कितना नौ दे दीजिएगा, बराबर में एलसीएम, हम लोग का एलसीएम निकल जाएगा। इसको काटिए, देखिए कितना बार में कटेगा और किस संख्या से कटेगा, ठीक है। इसको आप लोग को क्या करना है बाबू, कट करना है, काटना है। तो इस, इससे लगेगा जी, नहीं लगेगा, इसी से लगेगा। देखिए नौ से इसको काटिए, नौ सत्ते तिरसठ होता है ना, दो सात नौ तिया सत्ताईस, तिहत्तर हुआ, यानी कि तीन सौ छः गुना में तिहत्तर इक्वल टू कितना एल सी एम। इस दोनों को गुना कीजिए तो गुना करने पर आएगा बाईस हजार तीन सौ अड़तीस इक्वल टू कितना एल सी एम। यही आप लोग का क्या हुआ, उत्तर हुआ। बताइए समझ में आया, समझ में आ गया ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को अब हम लोग सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल आसान है, क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कहता है, देखिए जांच कीजिए कि क्या किसी प्राकृत संख्या n के लिए संख्या सिक्स के पावर n अंक जीरो पर समाप्त हो सकती है। तो बाबू जीरो पर समाप्त होने के लिए किसी भी संख्या का जो अभाज्य गुणनखंड है वो दो गुना पाँच आना चाहिए। कितना आना चाहिए, दो गुना पाँच आना चाहिए, कम से कम एक बार भी आना चाहिए। लेकिन अगर हम लोग छः का अभाज्य गुणनखंड करते हैं, छः का अभाज्य गुणनखंड करते हैं तो ये कितना आता है, देखिए दो गुना का तीन आता है। इसमें दो गुना का पाँच नहीं आ रहा है तो इसका लिखेंगे या दो गुना का पाँच के रूप में नहीं है, अर्थात या जीरो पर समाप्त कभी नहीं हो सकती है। यहाँ पर आप लोग को लिख देना है, हमने यहाँ पर आपको लिख दिया है, ठीक है। देखिए लिखेंगे यदि कोई संख्या जीरो पर समाप्त होना चाहती है तो उसका अभाज्य गुणनखंड कम से कम दो गुना पाँच के रूप में एक बार आना चाहिए। इसलिए दो यहाँ पर छः में देना है तो दो गुना तीन आया, अतः छः का गुणनखंड करने पर दो गुना पाँच के रूप का नहीं है, अर्थात यह कभी जीरो पर समाप्त नहीं हो सकती है किसी भी प्राकृत संख्या n के लिए। यहाँ तक आपको लिख देना है, बस क्वेश्चन नंबर पाँच समाप्त हो गया। अब क्वेश्चन नंबर छः को देखिए, क्वेश्चन नंबर छः भी बड़ा सिंपल है, इसको सॉल्व करके बताते हैं। कहता है जांच कीजिए, यानी कि व्याख्या आप लोग को करना है कि सात गुना इलेवन गुना तेरह प्लस तेरह और इतना जो है यह भाज्य संख्या है, क्यों है। चलिए सॉल्व करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए प्रश्न संख्या नोट कर लिए, अब आप लोग लिखेंगे सॉल्व, ठीक है, सॉल्व कीजिए। क्या था, सेवन गुना में कितना था जी, ग्यारह गुना तेरह प्लस का तेरह, है ना। ये जो है ये एक भाज्य संख्या है, क्यों है वही बताना है, तो हम लोग इसको प्रूव कर देते हैं। अच्छा बताइए कि ये और इसमें कॉमन कौन सा है, इसमें भी सात ग्यारह तेरह है, प्लस के बाद वाला में तेरह है और इसमें भी तेरह है, तो तेरह हो जाएगा कॉमन। अब देखिए सात गुना में इलेवन गुना में तेरह में तेरह से भाग दीजिएगा तो एक आएगा, ठीक है। यहाँ तक आप लोग कर लिए। उसके बाद आप लोग प्लस वन दीजिएगा, क्यों, तो तेरह से तेरह से भाग देंगे प्लस वन, ठीक है। यहाँ तक बात क्लियर हुआ। अच्छा तेरह गुना में कितना, ग्यारह सत्तर सतहत्तर और प्लस वन, यहाँ तक क्लियर हुआ। अच्छा तेरह सतहत्तर जोड़े एक अठहत्तर, तेरह गुना अठहत्तर कीजिएगा, ये क्या हुआ, दो संख्या ना, हम क्या बताएं, भाज्य संख्या होने के लिए किसी भी संख्या का जो गुणनखंड होना चाहिए वो एक से ज्यादा होना चाहिए। ये संख्या का गुणनखंड कितना है, दो बार है, तो ये भाज्य संख्या है। अच्छा एक और था, क्या था, एक और था बाप प्यारे बच्चों, सात गुना का छः गुना का पाँच गुना का चार गुना का तीन गुना में दो गुना में वन और प्लस का पाँच, ये था ना। अच्छा ये था, बिल्कुल था ना, चलिए था। तो अब देखिए इसमें भी पाँच है और इसमें भी पाँच है, पाँच को हम लोग कॉमन ले लेंगे तो बचा क्या, सात गुना का छः गुना का वन गुने में फोर गुने में थ्री गुने में दो और गुने में वन और प्लस का वन, यही ना हुआ। अच्छा अब कीजिए पाँच इंटू छः सात बयालीस चौका, बयालीस चौका अठासी, तिया अठासी, अठासी दोनों कीजिए, उसके बाद तीन बार गुना कीजिएगा तो कितना आएगा बाबू, जल्दी से कीजिए। तो टोटल आप लोग का एक हज़ार आठ आ जाएगा। कितना आएगा, एक हज़ार आठ और प्लस का वन। अब देखिए पाँच गुना में एक हज़ार नौ, ये आ गया, इसका भी कितना दो गुणनखंड आया, ठीक है, दो गुणनखंड आया। तो अब आप लोग को लिखना है नीचे में अतः, अतः दोनों संख्या, दोनों संख्या के एक के ज्यादा ज्यादा गुणनखंड है। क्या है बाबू, गुणनखंड है। अतः, अतः दोनों संख्या भाज्य होगी। क्या होगी बाबू, भाग्य, भाज्य है, ठीक है, भाज्य संख्या है। यहाँ तक बात क्लियर है तो बन गया क्वेश्चन। बस यही आप लोग का इतना ही करना था, तो हम लोग का ये भी क्वेश्चन समाप्त हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर सेवन को भी अब हम लोग सॉल्व करते हैं। कहता है किसी खेल के मैदान के चारों ओर एक वृत्ताकार पथ है। इस मैदान के एक चक्कर लगाने सोनिया को 18 मिनट लगते हैं, जबकि इसी मैदान का एक चक्कर लगाने में रवि को 12 मिनट लगता है। मान लीजिए वे दोनों एक साथ और एक ही समय पर चलना प्रारंभ करते हैं, एहन मतलब एक ही दिशा में चलते हैं, कितने समय बाद वे पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे। ये क्वेश्चन जितना बड़ा देखने में लगता है उतना ही सिंपल है। चलिए पहले मैं आप लोग को थोड़ा सा समझाता हूँ। ये एक क्या है प्यारे बच्चों, वृत्त है और इस पर जो है सोनिया और रवि, कोई इधर चलता है कोई इधर से चलता है, दोनों अलग अलग रास्ते से चलते हैं, ठीक है। और दोनों जो है बारह, एक को लगता है सोनिया को लगता है अठारह मिनट और रवि को लगता है कितना प्यारे बच्चों, बारह मिनट लगता है। तो कहता है कि कौन एक ही मतलब कौन से समय ऐसा आएगा, कितना मिनट बाद दोनों जो है एक बार मिल जाएगा, मतलब ये भी यहाँ पर आ जाएगा और ये भी यहाँ पर आ जाएगा, मतलब दोनों को यहाँ पर ही मिलना पड़ेगा, कहीं पर भी एक बिंदु पर मिलना पड़े, ठीक है। तो इसको हम लोग को क्या करना है, अठारह और बारह का क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे। एलसीएम ले लीजिए, दो नमा अठारह, दो छक्का बारह। फिर तीन से लगाएंगे, तीन तिया नौ, तीन दूनी छः। अच्छा अब आप लोग क्या कीजिए, सारे को गुना कर दीजिए, कीजिए कितना आया, दो तिया छः, छः छः अठारह दूनी छत्तीस, यानी कि छत्तीस, छत्तीस आया। तो छत्तीस मिनट बाद, छत्तीस मिनट बाद वे दोनों क्या करेंगे, वे दोनों यहाँ पर मिल जाएंगे। क्यों मिलेंगे यहाँ पर, क्योंकि यहाँ से चलना प्रारंभ किए थे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर चलना क्या किए थे, प्रारंभ किए थे। प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे कितने मिनट बाद, छत्तीस मिनट बाद, ठीक है। तो अब आप लोग का ये पूरा 1.2 प्रश्नावली को समाप्त हम कर दिए हैं इस वीडियो में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो क्लास में। आप लोग जो हैं इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर कीजिए। प्यारे बच्चों वीडियो बनाने में मेहनत लगता है, तो प्यारे बच्चों आप लोग अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दिया कीजिए, ताकि हम भी खुश रहे, आप भी खुश रहे, आप लोग की भी स्टडी चलते रहे और हम भी आप लोग की वजह से आप लोग को पढ़ाते रहे।